बालों में सिरफ एक हफ्ते सिरफ साथ दिन ये पेस्ट लगा लो बाल इतने जादा लंबे हो जाएंगे कि तंग आकर कटवाने पर जाएंगे आज मैं आपके लिए बहुती अच्छी रेमेडी लेकर आया हूँ बहुती जबर्दस रेमेडी लेकर आया हूँ बालों को लंबा करने के विशे में आज मैं जो आपको एक रेमेडी बता रहा हूँ वो है फ्रेंड्स ऐसी कि जिसे सरफ एक हफ्टे लगाने से आपके बाल इतने लंबे हो जाएंगे कि आप खुदी यकीर नहीं कर पाएंगे आज की जो मैं रेमेडी बता रहा हूँ फ्रेंड्स वो एक आजमाई हुई रेमेडी है मेरे फ्रेंड्स एन फैमिली में इसको ट्राइ किया हुआ है और इसके आपको 110% मिलेंगे ही मिलेंगे और यह आपके बालों को बहुत तेशे लंबा तो करेगा ही साथी साथ आपके बालों की अधर प्रोब्लम्स को भी सॉल्व करेगा जैसे कि डेंड्रफ दो मुहे बाल और बालों का सफेदोना उन प्रोब्लम्स के भी सॉल्व करेगा और बात बालों को घना करेगा और साथ फ्रैंट्स यह देखे कलोंजी इस तरह के साइँ देगी कावंग BBC को हमने कर उसका powder त्यार कर लिया है जो आपको इस तरीके से दिखाई देगा यह देख JONछी का की चाशी आपको किसी भी जर्लन स्टोर पर और पंधह्ण पर इजीली अविलेबल हो जाएगी उसके बाद जो दूसरी चीज हम इसके अंदर यूज़ करेंगे वह ए इव्यों 600 पर या फिर जनरल शो पर बहुत ही सस्ते रेटों में आपको आसानी से जो है मिल जाएगी उसके बाद दूसरी चीज़ हम इसके अंदर एड़ करेंगे वह यह फ्रेंड्स अब इसको इसके अंदर अच्छ से मैं जो है एड़ कर लूँगा यह देखिए इस तरीके से इसका सारा और मैं इसके अंदर डालिया है अभी हम इसके अंदर डालेंगे पतन जेली का एलोघर जयल जैसे कि मैंने आपको बताया अगर आपके घर में एलोघर युदा का पोधा इसके अंदर ले लेंगे, आप हम इसे अच्छे से mix कर लेंगे, इस तरीके से, ताकि इसका एक गाड़ा पेस्ट जो है, बनकर त्यार हो जाए, इस तरीके से, देखे फ्रेंड्स, एक गाड़ा पेस्ट बनकर त्यार हो गया है, इसे हम एक hair mask की तरा अपने बालों में यूज करेंगे, यह देखे कुछ black dye की तरह आपको दिखाई देगा, यह आपके बालों को काला करने में तो बहुत helpful हो गई होगा, साथी साथ आपके बालों को दो मुए बालों के problem solve करेगा, अब बालों को एक हफते में, एक हफता यूज करने से, बालों के लंबाई को भी बढ़ आपको अपने बालों में अपलाई करना है, बालों में लगाने के बाद 5-10 मिट बालों की जड़ों से लेकि सीरे तक मसाज करनी है, उसके बाद में यह आपको एक घंटे तक ऐसे ही लगे रहने दे रहे हैं, एक घंटा लगे रहने देने के बाद आपको शैंपू करना है, फ्रेंट्स ये आपको वन वीक तक पूरा यूज़ करना है और शैंपू आपको बहुत हलका लगाना है बहुत ज़्यादा शैंपू आपको यूज़ नहीं करना है एक हफता लगाने के बाद आप देखेंगी आपके बालों की ग्रोथ यह एक हफता लगाने के बाद आपकी जड़ों में इस तरह के समझ आएगा कि आपके बालों की ग्रोथ को रुकने ही नहीं देगा आपके बालों की सारी problems को solve करेगा साथ यसाथ आपके बालों की growth दुग्नी तिगनी कर देगा जिससे की आपके बाल दुग्नी तिगनी तेज़ी से बढ़ने लगेंगे और आपके जो सफेद बाल है वो बहुत तेज़ी से Kalay होने लगें तो कुल मिला के all-in-one remedy है और यह आपको 110% work करेगी करेगी बहुत ही natural remedy है और आपको फाइदा मिलेगा ही मिलेगा तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरे नुसका पसंद आया है तो मेरे वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और आपको मेरा वीडियो कैसा लगा तो मेरे वीडियो क जरूर कीजेगा थेंक यू